हेलो दोस्तों तो कैसे हो आज हम लोग करेंगे चैप्टर सिक्स सिमिलर ट्रायंगल्स का MCQ ऑप्शन के सिस्टम का सहारा है। MCQ तुम्हारा काम चलेगा सारा टॉप गियर में और आप पेन पेपर लेके बैठे कंप्यूटर महोदय आपकी स्क्रीन पे पहला प्रश्न लेकर आएँगे और ये रहा आपकी स्क्रीन पे पहला प्रश्न। आपके लिए जो सिमिलैरिटी के जो क्राइटेरिया है वो आपको पढ़ने हैं ध्यान से, ठीक है? तो पहला क्वेश्चन ये रहा, अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हो, आप सभी को पता ही है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको इस चैप्टर का कुछ ना कुछ आता है तो ही MCQ होंगे, नहीं तो नहीं होंगे ये MCQ, ठीक है? अब देखो इसको सॉल्व कैसे करें। अब ए बी सी दिया है, ए बी सी, और यहाँ पे क्या दिया है, पी क्यू आर, तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड उठाओ। तो आप क्या करोगे, A B upon P Q, A B upon P Q, corresponding sides are proportional होती है ना अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हो। A B upon P Q is equal to B C, यहाँ से यहाँ से क्यू आर उठा लो, यहाँ से बी सी उठा लो, यहाँ से क्यू आर उठा लो, क्यू आर उठा लो, क्लियर। तो आप देखोगे ध्यान से, ए बी, ए बी का वैल्यू कितना है, ए बी का वैल्यू ट्वेल्व है, ट्वेल्व लिख लो। उसके बाद पी क्यू, पी क्यू का वैल्यू कितना है, पी क्यू ये रहा, पी क्यू का वैल्यू क्या है, नाइन। उसके बाद बी सी, बी सी का वैल्यू कितना है, एट लिख लिया। क्यू आर, क्यू आर कितना है आपका, एक्स, एक्स, एक्स ही तो निकालना है हमें, ठीक है। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये क्या आ जाएगा, four x equal to eight into three, ठीक है, फोर टू ज़ा एट, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स, एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, सिक्स। छः है कोई ऑप्शन में, जहां पे छः दिखा वही आपका आंसर, और ये रहा आपका आंसर, ठीक है। अगर इसको वैसे सॉल्व करने लगे टाइम लगेगा, पहले फिगर को एडजस्ट करोगे, फिगर को रोटेट करोगे। मैं रोटेट नहीं किया मैंने फिगर को, मैंने यहीं से ये यहाँ से ही बना लिया इस चीज़ को, ठीक है। आपको इसी चीज़ को याद रखना, यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग साइड प्रोपोर्शनल ये लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि MCQ को मिलना आपको वन मार्क्स है सही करने का। टाइम कम लो, जल्दी करो, आगे बढ़ो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अब फिर वही उसी तरह से करेंगे, उसी अप्रोच के साथ पी क्यू आर दिया हुआ है, पी क्यू आर, और यहाँ पे क्या है, ये सिमिलर किसके, एक्स वाई जेड के, ठीक है। क्यू का वैल्यू कितना है, क्यू का वैल्यू फिफ्टी लिख दिया मैंने, आर का वैल्यू कितना है, सेवेंटी लिख दिया मैंने। अब हमें किसका पूछा, एक्स और वाई का सम पूछा, और मेरे को पता है जितना ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, तो 50 ये भी क्या आ जाएगा, 70 हो जाएगा। अब तीन एंगल का सम कितना होता है, तीन एंगल का सम जी 180 होता है, तीन एंगल का सम कितना होता है, 180 होता है, ठीक है। 180 होता है, ये 70 हो गया, 70 और 50 120 हो गया, 120 कितना शॉर्ट रह गया इससे, 60, तो ये वैल्यू कितना आ गया, 60, ये 60, तो ये भी क्या हो गया कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से 60। पूछा क्या हमसे, एक्स प्लस वाई का सम एक्स प्लस वाई का सम एक्स ये रहा सिक्सटी वाई ये रहा। सिक्सटी प्लस फिफ्टी कितना हो गया? वन टेन सिक्सटी प्लस छः पाँच ग्यारह, एक सौ दस। एक सौ दस है किसी ऑप्शन में? एक सौ दस जहाँ पे वही ऑप्शन हो गया, ये रहा आपका आंसर। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रीजन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, हमें नंबर एक ही मिलना, ठीक है? अब देखो ध्यान से। Triangle A B C D E F A B C A B C अब इसका ये दिया हुआ कंडीशन ठीक है? अब इसके बाद आपको प्रूफ करना है कि आपके पास ये दो ट्रायंगल ये यहाँ पे वर्ड सिमिलर नहीं लिखा हुआ। सिमिलर नहीं लिखा हुआ तो आपके पास ये नहीं बोल सकते कि ए बी ये डी ई के डी ई आएगा प्रोपोर्शन ऐसा नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे एंड वर्ड बोला और को तो कुछ नहीं। जो चीज़ प्रोपोर्शनल दी उसको उठाते हैं। ए और बी ए और बी दिया हुआ ना मैं ए और बी ए इधर रख लेते हैं बी इधर रख दिया मैंने। और यहाँ पे दूसरी ट्रायंगल के लिए डी ई रख दिया मैंने डी ए रख दिया ई इधर रख दिया। ठीक है, उसके बाद क्या बोल रहा है? बी सी और एफ़ डी बी से लेके सी सी इधर पॉइंट लगा दिया। एफ़ डी बोल रहा है। और एफ़ यहाँ पे एफ़ डी होना चाहिए ना एफ़ डी होना चाहिए। एफ़ डी होना चाहिए ना ये चीज़। ये एफ़ कर दें और यहाँ पे डी कर दें। अब देखो, अब सेटिंग करनी पड़ेगी इसकी, यहाँ पे डी एफ़ ठीक है? अब ई पॉइंट को यहाँ से उठा के यहाँ रख देते हैं ताकि अब सारी सेटिंग आ जाए, सारी सेटिंग आ जाएगी अब। अब ध्यान से देखो, मैंने इसको थोड़ा सा सेट किया। अब देखो, सारी बातें होगी सेट अब तो कई बार सेट भी करना पड़ता है। ए बी के साथ डी ई है ए बी के साथ ए बी के साथ डी ई है, ये वाला, है ना? ये प्रोपोर्शन में चल रहा है। अब उसके बाद क्या है? बी सी के साथ एफ़ डी है। अब सारा कुछ अपने आप सेटल हो गया। बी सी के साथ ये वाली के साथ ये वाली है। अब हो गया सेटल डाउन अब तीसरी साइड को ज्वाइन कर दो। अब बता दो कौन से एंगल इक्वल है। वो पहला पूछ रहा है तुमसे कि angle A equal to angle F है, एंगल ए ये रहा, यहाँ के ई आता तो होता है तो ये ऑप्शन तो खत्म हो गया। ए के साथ वो कह रहा है डी, ए के साथ ए इधर है, डी इधर है, नहीं ये भी नहीं है। बी के साथ ही बी इधर है और ई उधर है, ये भी नहीं है। तो ये क्या है, बी और डी ये रहा, बी ये रहा, बी के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है डी, तो बी के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है हमारे पास डी है, बी के कॉरस्पॉन्डिंग डी, तो यही आपका आंसर होगा, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. समझ आया? थोड़ा सा समझ समझ के करोगे आपको सारी चीजें समझ आएँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फिर, ये रहा आपके सामने। अब वही दिया हुआ है A B C P Q R, वो तुम्हें सिमिलर दिया हुआ है। ए बी ए बी, तो यहाँ पे क्या ले लेंगे P Q, A B by P Q कर लेते हैं, इक्वल टू बी सी और क्यू आर, बी सी के कॉरस्पॉन्डिंग क्या ले लेंगे क्यू आर, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे कौन सी चीज कहाँ कहाँ पे है। ए बी कितना है तुम्हारा छः, ए बी कितना है छः, पी क्यू, पी क्यू के रहा ये रहा फोर पॉइंट फाइव लिख लिया जी।
बी सी कितना है? चार। बी सी लिख दिया चार। क्यू आर कितना है? एक्स मैंने लिख दिया। क्योंकि ये सारा क्या है कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स are proportional reason लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑप्शन से भी चलते हैं बीच बीच में डायरेक्ट भी चलना है। अगर आप बच्चे डायरेक्ट नहीं चलोगे, इस क्वेश्चन को चार चार मिनट लोगे और आपके पेपर रह जाना तो आप ऑप्शन को सिस्टम के साथ ही करोगे तो ही आपके नंबर आएँगे। अब इसको इधर करते हैं। तो सिक्स इंटू एक्स हो गया आपका four into four point five ठीक है? वैसे ये भी कैलकुलेशन आपको तेज तेज करनी चाहिए। एक्स हो गया four into four point five divided by six ठीक है? थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, पंद्रह दिए पैंतालीस, वन पॉइंट फाइव हो गया, है ना? तो टू टू ज़ा फोर, वन पॉइंट फाइव का डबल कितना हो गया? छः छः देखो कोई ऑप्शन में है तो वही आंसर हो जाएगा, ठीक है? नहीं सॉरी, डेढ़ का डबल तीन होता है, यहाँ पे तीन, पंद्रह चार पे साठ होता है, दो पे तो तीन ही होता है, तो ये हो गया आपका आंसर, तीन है ऑप्शन में, ये रहा, ठीक है? तो तीन हो गया आपका आंसर। आया सभी को समझ? क्लियर है? अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो कह रहा है कि D E parallel B C है, क्या दिया हुआ है? एक ट्रायंगल है, यहाँ पे चलाते हैं। डी ई पैरेलल, ये वाली लाइन इस लाइन के पैरेलल है और ये इसके पैरेलल चल रहा है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू है, ठीक है? यहाँ पे एक्स दिख रहा है ना, एक्स ये रहा, ठीक है? उसमें वो कह रहा है इनने गिवन फिगर कोई और लाइन दिया है, in given figure D parallel then x की वैल्यू फाइंड करो, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी, कुछ नहीं दिया हुआ आपको, ये ए से लेके डी तक दो दिया हुआ है, ठीक है, और ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये तो कोई ट्रायंगल ही है, ये कोई ट्रायंगल है नहीं, ये नहीं ट्रायंगल, ट्रायंगल आपके पास दो है, एक ध्यान से देखना मैं छोटे में बनाता हूँ, एक आपके पास ए डी ई ट्रायंगल है, ए डी ई, दूसरी ट्रायंगल बड़ी है, दूसरी ट्रायंगल ऐसे है, ऐसे, अगर बाहर निकाल के जूम करके दिखाऊं ये दिखेगी तुम्हें ए बी सी, है ना, ये वाली बड़ी ट्रायंगल, ठीक है। तो इसमें ये ए डी कितना आपके पास टू है, ए डी कितना है, ये देखो यहाँ पे ए से लेके डी तक कितना है, टू है, और ए से लेके बी तक कितना है, ये यहाँ से यहाँ तक, ये दो ये रहा, तीन ये रहा, तो टोटल कितना होगा पाँच। तो ए से बी कितना हो गया आपके पास फाइव, डी से ई फाइंड करना है, एक्स है, सॉरी डी से ई किया दिया हुआ चार, ये दिया हुआ आपको चार, और यहाँ पे हमें फाइंड करना है, तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स आर प्रोपोर्शनल, ठीक है। आप ऐसा भी बोल सकते हो टू का टू पॉइंट फाइव टाइम है ये पाँच, नहीं पता लगा तो सीधे ही कर लो, two by five, corresponding sides are proportional, four by x, four by x. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी हो गया, ये टू एक्स है, अब ये मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे, मल्टीप्लाई वाली चीज़ वहाँ पे क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी, तो आंसर टेन आ जाएगा। जो बच्चे तेज होंगे वो तो सीधा ही आंसर मार्क करेंगे। कैसे मैं बताता हूँ, यहाँ पे टू का कितने पॉइंट टाइम है, टू पॉइंट फाइव टाइम्स है, दो का ढाई गुना है ये, ठीक है, पाँच, फिर चार का ढाई गुना चार का टू पॉइंट फाइव टाइम देखोगे तो ये दस आएगा। तो ऐसा भी कई बच्चे सोच के अपना आंसर मार्क कर सकते हैं। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या आ गया आपके पास? दस। समझ गए? फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला बहुत ही शानदार जबरदस्त वही सेम वैरायटी का क्वेश्चन है आपके पास। ए पी, पहले देखो फिगर में दिखाते हैं। A P A Q, A P A Q की वैल्यू वन है, ए पी की वन यहाँ से लेके यहाँ तक वन, और ए क्यू यहाँ से लेके यहाँ तक वन, ठीक है। अब उसके बाद पी से बी, पी से लेके बी यहाँ से यहाँ तक दो, यहाँ से यहाँ तक दो, यहाँ से यहाँ तक दो, ठीक है। तो तुम्हें पी क्यू और बी सी में रिलेशन बताना है, पी क्यू और बी सी में रिलेशन हर में बताना है क्या है, कौन सा इसमें से ऑप्शन सही है। अब मेरी बात सुनो, फिर से छोटी ट्रायंगल बनाएंगे, आपको दिखाई थी ना पहले भी, A P Q A B C A B C. अब देखो मेरी बात सुनो, ए से लेके पी तक कितना है, यहाँ से यहाँ तक वन, यहाँ से यहाँ तक वन, ए से ले, यहाँ से लेके यहाँ तक ए बी वन और टू कितना हो गया थ्री, वन और टू कितना हो गया थ्री, ए से लेके बी तक कितना हो गया थ्री, और पी के और बी सी में रिलेशन निकालना, बस ये कर दो, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स आर प्रोपोर्शनल, ये साइड अपॉन ये side one by three is equal to P Q और बी सी, इसका क्या है, ये वाली साइड के साथ ये वाली साइड है, है ना। तो आपको क्या निकालना है, पी क्यू, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया, P Q equal to B C by three, तीसरा हिस्सा है ये, देख लो किस ऑप्शन में, इसमें तो है नहीं, इसमें भी है नहीं। हमेशा चाहे आपको आंसर दिख जाए पर चारों ऑप्शन हो के जाओ। कई बार क्या होता है वो ऐसा डालता है कि मॉडिफिकेशन डालता है, तो चारों ऑप्शन को एक बार देख के जाओगे ना जल्दी आंसर भी मिलता है। कई बार तो देखो इसमें ऐसे मिल गया ना, पर तो भी चारों ऑप्शन देख के जाओ, ये नहीं ये नहीं, अपने आप आंसर बाहर आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो फिर ये रहा। अब देखो मेरे पास ये ट्रेपीजियम है। ट्रेपीजियम में पहली बात तो तुम लोग ये याद, स्टोरी याद कर लोगे, मैंने बोला ना थोड़ा सा क्रैम भी करना चाहिए कि ये वाला, अगर मैं पेंसिल से दिखाऊं ये चीज़, ये ट्रायंगल दिखा तुम्हें, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं। क्यों होते हैं ये आप लोगों ने क्वेश्चंस में पढ़ा हुआ है, ठीक है। ये एंगल इसके कॉरस्पॉन्डिंग होता है ये वाला, ठीक है, और ये वर्टिकल ऑपोजिट एंगल बन के ये हो जाता है, ठीक है। पर अभी बात वो नहीं है कि आपको आता है कि नहीं, क्योंकि उसने ये नहीं देखना कि तुम्हें सारी स्टोरी आती है कि नहीं, क्योंकि story will take ten minute and we have only दो मिनट से ज़्यादा नहीं है MCQ, दो मिनट तो कोई कोई, वैसे तो दस, दस सेकंड और एक मिनट में होना चाहिए तुम्हारा MCQ, ठीक है। अब ये याद रखो कि ये दोनों सिमिलर रहते हैं, क्या रहते हैं ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर रहते हैं, तो क्यों मैंने बता दिया। अब आपके पास ए बी का वैल्यू नौ है, इसका वैल्यू नौ है, इसका वैल्यू सिक्स है और बी डी का वैल्यू एट है, बी से लेके डी तक की लाइन का वैल्यू एट है, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, अगर मैं डी ओ सी को बाहर निकालूं, डी ओ सी को मैं बाहर निकालूं, ठीक है, चलो इसको बाहर क्यों निकालना, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स तो प्रोपोर्शनल होती हैं, ठीक है। तो अगर ये देखो तो ये साइड भी क्या आ जाएगी, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स प्रोपोर्शनल की वजह से, ये अगर छः है तो ये नौ हो जाएगी, और ये भी चीज़ छः है तो ये भी क्या आ जाएगी, नौ हो जाएगी, क्या हो जाएगी, नौ हो जाएगी। क्लियर, मतलब इनका रेशो सिक्स नाइन आ जाएगा। ये सारा रेशो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स प्रोपोर्शनल होती है ना, क्योंकि D C upon A B is equal to D O over O B, क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होती हैं, सारी प्रोपोर्शनल होती हैं। ओ सी अपॉन ओ ए, ये सारी क्या आ जाएगी, six by nine, corresponding sides are proportional, क्योंकि ये ट्रायंगल क्या सिमिलर है। और डी ओ और ओ सी का रेशो, मतलब तुम्हारे पास डी ओ और ओ सी का जो रेशो है वो क्या आया आपके पास, सिक्स रेशो नाइन, ठीक है, सिक्स रेशो नाइन। तुम्हें बी डी की लेंथ दी हुई है, बी ओ की लेंथ फाइंड करनी है। बी डी की लेंथ तुम्हें दी हुई है ट्वेल्व, बी डी की लेंथ कितनी दी हुई है ट्वेल्व, ये रहा आपके पास ट्वेल्व दी हुई है ना, और हमें फाइंड क्या करना है, बी ओ फाइंड करना है, ठीक है। अब देखो मेरी बात सुनो, ये थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। डी ओ ओवर ओ सी का जो रेशो है वो क्या है, टू रेशो थ्री, ठीक है। अब तो पूरी लाइन दी हुई है, अब देखो ध्यान से, डी ओ ओवर ओ सी नहीं है, डी ओ ओवर यहाँ पे गलत लिख दिया मैंने, डी ओ ओवर ओ बी है ये, D O over O B, और हमें लेंथ किसकी फाइंड करनी है, ओ बी, ये इसका रेशो दिया है, हमें ओ बी की क्या फाइंड करनी है, इसकी length, then B O is equal to. अब ध्यान से देखोगे जो बी ओ है तो ओ बी या बी ओ एक ही बात है, बी ओ, बी ओ क्या है, थ्री पार्ट है, ओवर टोटल कितना है, two plus three five, fraction में दिया ना टू रेशो थ्री, ये टू रेशो थ्री का मतलब क्या है, ये पार्ट लिया जिसका फाइंड करना, ओ बी का वैल्यू फाइंड करना है, थ्री अपॉन टोटल, टोटल कितना है ये five into into total length कितनी है यहाँ से यहाँ तक तुम्हें दी हुई, बी डी की वैल्यू कितनी दी हुई है ट्वेल्व, बी डी की value twelve, three by five into twelve, ठीक है, बारह तीन छत्तीस बाय पाँच, ठीक है, छत्तीस बाय पाँच अप्रोक्सीमेटली पाँच सात पैंतीस, सेवन पॉइंट कुछ आंसर होगा, पाँच दूनी दस, लो जी सेवन पॉइंट टू आंसर आपका आ गया। जिनको नहीं पता लगा मैं फिर से ये यहाँ, मेरे को पता है कि आपको यहाँ तक समझ आया होगा, यहाँ तक।
आगे नहीं समझाया होगा, ध्यान से देखना, मैं समझाता हूँ। जैसे हम छोटी क्लासों में पढ़ते थे ना, ये चीज़, ये पूरी लाइन को अगर मैं देखूँ, ये डी, ये बी, ये टू रेशो थ्री, यहाँ से यहाँ तक ओ की वैल्यू, और पूरी लेंथ कितनी दी हुई है आपको, यहाँ से यहाँ तक बी से लेके डी तक ट्वेल्व दिया हुआ है, ठीक है। और ये टू रेशो, ये दो पार्ट दिया हुआ है, ये तीन पार्ट दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, अब मेरे को इसी की लेंथ पूछी है, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ पूछी है उसने, ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी होगी, रेशो में दिया हुआ है ना, तो आप क्या मांग लेते थे, टू एक्स थ्री एक्स मानोगे, पर नहीं अभी इतना टाइम नहीं है ना, तो ये part three upon total fraction कितना है यहाँ से यहाँ तक का, थ्री, ये टू, टोटल फाइव फ्रैक्शन है, इनटू टोटल इसकी लेंथ कितनी है, ट्वेल्व, बारह तीन छत्तीस बाई पाँच, सात पॉइंट दो, ठीक है। थोड़ा तेज करोगे बच्चे, थोड़ा सा मैं मानता हूँ कि थोड़ा ये आपके लिए डिफिकल्ट हो गया, पर ये डिफिकल्ट है नहीं, ये पूछे पूछ सकता है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है, स्टैंडर्ड के पेपर्स में, ठीक है। अब देखो, अब ये क्वेश्चन भी देखो बड़ा इंपॉर्टेंट है, आ सकता है आपको, ठीक है। D is a point on the side B C, D is a point on the side B C of a triangle A B C, ठीक है। अब इसकी बात मैं एक और बताऊं आपको कि आप कोई भी ट्रायंगल ले लो, ठीक है, कोई भी चीज ले लो, उसमें ये चीज लगता है, आपको एक चीज पता होना चाहिए, ये टी, ये पैटर्न मैं बोलता हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास, सुनना मेरी बात ध्यान से, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल हो जाता है, आप ये याद रखोगे कि ये वाली साइड का स्क्वायर ए बी सी, मैं इसके साथ रिलेशन बना के दिखाता हूँ आपको, ए बी सी डी, ठीक है। इस साइड का जो स्क्वायर होगा, इस साइड का जो स्क्वायर होगा वो क्या होगा, इस साइड हाफ इंटू फुल होगा, हाफ इंटू फुल होगा। ये पैटर्न ही याद रख लो, बड़ा इंपॉर्टेंट पैटर्न आता ही आता है। फर्स्ट, सेकंड इसका रिजल्ट ये निकल सकता है कि अगर ये वाली लाइन लो, ध्यान से देखना, मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। अगर आप ये वाली लाइन लो, ये मैं इसको थोड़ा सा लंबी लाइन लेता हूँ ऐसे, ये लाइन, अगर आप इस लाइन का स्क्वायर करोगे ना, इधर वाली लाइन का स्क्वायर, तो आपके पास रिजल्ट वही आएगा, half into full, half into full, half into full, ऐसे, ठीक है। तो अभी के लिए तो इतना बताते हैं, एक टी पैटर्न भी बनाते हैं हम लोग। टी पैटर्न में ऐसा हो जाएगा, अगर ये, ये वाली साइड का स्क्वायर होगा इंटू हाफ इंटू हाफ, ठीक है। तो मैं तीनों के रिजल्ट बता देता हूँ तुम्हें क्या होते हैं। ये आता है क्वेश्चन, ये, ये कौन से पैटर्न में कैसा घूम के आ जाए ये मैं कह नहीं सकता। पहला पैटर्न, ये वाली लाइन का स्क्वायर, ये मतलब अगर इसके फिगर के अकॉर्डिंग देखो, सी ए का स्क्वायर तुम्हारा किसके इक्वल हो जाएगा, सी ए का स्क्वायर, सी ए का स्क्वायर हाफ इंटू ये वाली लाइन, ये लाइन क्या है, सी डी, क्या है आपके पास, ठीक है, अब जैसे ये MCQ मैं उस अकॉर्डिंग बता देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको दिखे, मैं बाकी सारा इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे मैंने जिनको समझ आना था आ गया पैटर्न, मैं ये पहले ये साफ करके दिखा देता हूँ। अपना पहले क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग। तो ये वाली लाइन क्या है आपकी, सी ए का स्क्वायर इज इक्वल टू, ये लाइन छोटी लाइन क्या है, सी डी इंटू क्या है, बी सी। ये तो पैटर्न है, पैटर्न याद रखो, ठीक है, इंटू बी सी। तो अब इसको ये सी ए स्क्वायर का मतलब क्या है, C A into C A C D into B C, क्योंकि इसने फ्रैक्शन में पूछा मेरे से, मैं इसको बना दूंगा। एक सी ए इधर छोड़ देता हूँ, एक सी डी को नीचे ले आता हूँ, इसके इसके नीचे ले आया, बी सी इंटू ये नीचे आ जाएगा एक सी ए। दिख गया पैटर्न, ऐसा कुछ है, C A C A C D C D C B C B C A C A. Pattern याद रखो, ये पैटर्न में इसका आंसर छुपा है। और अगर इसी अकॉर्डिंग देखना था, ये इस लाइन का स्क्वायर, मतलब अगर इसका एक और रिजल्ट अगर देखना चाहते हो, ये वाली लाइन का स्क्वायर करिए किया, मतलब इस लाइन का स्क्वायर क्या है, ए बी। अगर सेकंड पैटर्न दिखाना हो, ए बी का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आ जाता है, छोटी लाइन क्या है यहाँ पे, B D, B D into पूरी लाइन, पूरी लाइन बी सी, ठीक है। ये पैटर्न है, याद ही रखना चाहिए आपको। अगर एक और देखना है आपको इसका तीसरा, कि कैसे क्या आ जाए मैं कुछ कह नहीं सकता, पर आ सकता है। जैसे ये लाइन, ये वाली लाइन का स्क्वायर, यही सीखा हमने, ये लाइन का स्क्वायर, यहाँ पे क्या है, ए डी का स्क्वायर इज इक्वल टू ये B D into C D, B D ये वाली लाइन इंटू ये वाली लाइन, अगर देखोगे B D into C D, तो ये तीन बन सकते हैं। कैसे बने वो मैं कुछ खास कह नहीं सकता। एक पैटर्न ये, एक पैटर्न ये, एक पैटर्न आपका ये जो मैंने अभी आपको सिखाया है। क्लियर है? क्लियर है सभी को, समझ आया? नेक्स्ट देखो फिर क्वेश्चन, हम्म ये वाला, if D is a point on the side BC of a triangle ABC, एक एबीसी एक ट्रायंगल है, बना दिया, एबीसी एक ट्रायंगल है, ए बी सी। कह रहा है D is a point on the side BC of a triangle ABC, D एक पॉइंट है इसके ऊपर, ठीक है, such that B D is equal to C D, ये वाला चीज इसके equal, B D is equal to C D equal to A D, A D के भी इक्वल है, मतलब तीनों साइड इक्वल होगी, तीनों साइड इक्वल होगी तो मतलब आप क्या बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो बच्चे? मैं अगर इसको रेडियस मान के देखना भी एक चीज़ दिखाता हूँ तुम्हें। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है? मतलब ये मान के चलो कि ये चीज़ इसके साथ जुड़ गई। अब ध्यान से देखना, ये सर्कल की तरह बन जाएगा। थोड़ा सा और बढ़ाता हूँ पॉइंटों को। ऐसे। अब आया दिखा चीज़? ये कब होता है? ये जब रेडियस होगा तभी होगा ना, ये पॉइंट से ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस सारे डिस्टेंस बराबर हो गए। ये वाला डिस्टेंस ये डिस्टेंस ये तब होता है ना जब ये सर्कल बनेगा। और हमें पता है कि ये एक और बात क्या है कि अगर इसकी बात करो ए बी सी की, ये ऐसे बन गया ना, अगर ए बी सी की बात करें, ऐसे हो जाएगा, यहाँ पे बी हो जाएगा, यहाँ पे ए हो जाएगा, यहाँ पे सी हो जाएगा। अब हमें पता है ये एंगल कितना है straight line 180 degree angle on semi circle तो ये central angle double inscribed angle तो इसका आधा हो गया। तो ये क्या हो गया, एक 90 डिग्री हो गया। तो आप यहाँ पे पाइथागोरस लगा दो। पाइथागोरस लगाओगे 90 डिग्री का ऑपोजिट क्या है? ये तो बी सी का स्क्वायर हाइपोटेन्यूज हो गया। बी सी का स्क्वायर इज इक्वल टू इधर का स्क्वायर ए बी का स्क्वायर प्लस इधर का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। ऐसा है किसी ऑप्शन में? वही इसका आंसर होगा। देखो अच्छा बी सी का स्क्वायर है किसी में? हाँ इसमें, इस ऑप्शन में तो है नहीं, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो यही आंसर है इसका। क्लियर है? समझ गए मेरी बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फिर। ये रहा, ये आई थिंक आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा हमारा। हाँ ये लास्ट है। अब इसके बाद देखो कह रहा है इफ़ ए लैडर, एक लैडर है, if a ladder is placed in such a way that its foot is at a distance of 12 metre, कितने डिस्टेंस पे है? आ, ये लैडर है, ठीक है, ये लैडर हो गई, लैडर बना दी हमने। If ladder is placed in such a way that its foot at a distance of 12 metre from the wall, ये वॉल है, पहले पूरी फीलिंग लेते हैं क्वेश्चन की, और ये फुट से कितना दूर दूर है? 12 मीटर की दूरी पे है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। Its top reaches a window, इसकी जो टॉप है, टॉप ये विंडो को टच करता है, ठीक है, ये विंडो हो गई। Window, its top reaches a window 9 metre above the ground, वो ग्राउंड से, ये हो गया मान लो ग्राउंड, वैसे ये गलत मैंने बना दिया नोटेशन, ग्राउंड का नोटेशन नीचे होता है, ग्राउंड को ऐसे दिखाते हैं चल मैं, और ग्राउंड से ये डिस्टेंस कितना है, ये ये डिस्टेंस है 9 मीटर, तो ये 90 डिग्री हो गया। हाँ, above the then the length of the ladder, length of the ladder लगाओ पाइथागोरस, निकालो इसका आंसर, पर मैं पाइथागोरस नहीं लगाऊँगा क्योंकि मेरे पास तो ऑप्शन का सिस्टम है और इसके साथ और दो तीन चीज़ें हैं, तो मैं यहाँ पे लगाऊँगा पाइथागोरस ट्रिपलेट।
नौ, बारह। तीसरा पता करना है ना। आप निकालोगे वैसे भी निकल जाएगा। मैं ये देखा, एक कॉमन टेबल पे जाते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एक ट्रिपलेट होता है तीन चार पाँच, तीन का कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, फोर का कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, फाइव का फिफ्टीन, फिफ्टीन है आंसर में। मैं रुक जाऊँ अभी, मैं इसका वो भी सिखाता हूँ तुम्हें, तो पंद्रह आंसर इसका हो जाएगा। जिनको नहीं पता वो तो फिर सीधा वही करो, ए बी सी मानो, इसको हाइपोटेन्यूज मान लो, कर लो इसको, फिर होता है ना आपके पास हाइपोटेन्यूज ये हो गया, hypotenuse square is equal to base कितना है, ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौतालीस, नाइन का स्क्वायर कितना होता है एटी वन, चार एक पाँच हो गया, आठ चार बारह, टू टू फाइव, और ये रूट टू टू फाइव किस पे होता है पंद्रह में। चाहे ऐसे निकालो, अगर ट्रिपलेट आता है तो ऐसे निकालो, आया समझ सभी को, ठीक है। तो हाँ जी, तो इसी के साथ आज के क्वेश्चन होते हैं समाप्त, लिखते हैं हम लोग द एंड, मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, और अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलें।